नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल Aman Prayas GK जिसमें जैसे फ्रेंड्स आज है आपका 25 सितंबर और 25 सितंबर को आपका DDA ASO का एग्जाम था, जो कि दोस्तों सभी शिफ्टों का एग्जाम आपका समाप्त हो गया है। तो सभी शिफ्ट में आपके जीके जीएस के पोर्शन से क्या क्या प्रश्न पूछे गए थे उन सभी प्रश्नों के साथ मैं उपस्थित हो गया हूँ। तो उन सभी प्रश्नों को देखेंगे, साथ में आपके आगे की शिफ्ट में जो भी प्रश्न आएंगे उनसे संभावित एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी देखेंगे, ठीक है, जो आपके एग्जाम में आने वाले रहेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर वहां से ज्वाइन जरूर हो जाइएगा, ठीक है। तो देखिए, पहला जो प्रश्न आपसे पूछा गया था या आज देखा गया है वो पूछा गया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो स्थापना है आपका किसने किया था, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की बात करेंगे तो इसका स्थापना आपका एलन ऑक्टेवियन ह्यूम के द्वारा किया गया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो स्थापना है किस वर्ष हुआ था, तो वो वर्ष आपका अठारह सौ पचासी था, तो आपका राइट आंसर अठारह सौ पचासी हो जाएगा। लेकिन अगर आपसे डेट भी कभी कभी पूछ दिया जाता है तो वो आपका अट्ठाईस दिसंबर था, ठीक है। तो अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को इसका स्थापना होता है। लेकिन अगर आपसे पूछ दिया जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन थे, ठीक है, तो प्रथम अध्यक्ष आपके व्योमेश चंद्र बनर्जी या नारायण, जो भी रहेगा आपके ऑप्शन में आपका राइट आंसर हो जाएगा। व्योमेश चंद्र बनर्जी इनका पॉपुलर नाम था, वही याद रखिएगा। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि प्रथम जो बैठक है आपका हुआ कहाँ था, प्रथम जो बैठक है वो दोस्तों आपका हुआ था बम्बई में, ठीक है। पहले होना था पुणे में, लेकिन वहाँ पर हैजा फैल गया था, इस कारण हुआ वो आपका जो आयोजन है आपका मुंबई में हुआ था, अब मुंबई हो गया है, पहले उसे बम्बे के नाम से जाना जाता था, ठीक है। इसके अलावा प्रथम कांग्रेस जब आपका कांग्रेस का स्थापना हुआ था उस समय अगर आपसे पूछा जाए कि वायसराय कौन था, तो वायसराय दोस्तों आपका लॉर्ड डफरिन था, ठीक है, लॉर्ड डफरिन, ठीक है। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कुछ आपके ऐसे तो अधिवेशन है जो कि आपका हर साल होता है, ठीक है, अठारह सौ पचासी से लेकर अभी जो दो हज़ार तेईस चल रहा है तो अब तक आपका अधिवेशन होता है। लेकिन आपका जो इम्पोर्टेंट जो अधिवेशन जो रहता है वो दोस्तों आपका अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो अधिवेशन है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो इन इनमें से भी जो जो आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उन सभी अधिवेशनों की अध्यक्षता के बारे में हम लोग जानेंगे, साथ में उन अधिवेशन से आपके क्या याद रखने की आवश्यकता है उसको भी देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आपका अठारह सौ पचासी के बाद आता है आपका अठारह सौ छियासी, यानी कि ये दोस्तों आपका सेकेंड अधिवेशन था, ठीक है। तो सेकेंड जो अधिवेशन का अध्यक्षता है वो आपका अठारह सौ छियासी में किए थे। किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने किया था। कहाँ पर हुआ था? तो यह आपका कलकत्ता में हुआ था। इसके अलावा अठारह सौ सतासी का यह देखिएगा जो कि आपका थर्ड अधिवेशन था, इसका आपका अध्यक्षता किसने किया था? सैयद बदरुद्दीन तैयबजी ने किया था। ये आपको याद रखने की जरूरत आखिरकार क्यों है? तो क्योंकि ये आपका प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे, ठीक है। तो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष आपके बदरुद्दीन तैयबजी थे, जिन्होंने अठारह सौ सतासी में इसकी क्या की थी, अध्यक्षता की थी। मद्रास में यह अधिवेशन हुआ था।
इसके अलावा अठारह सौ छियानवे का याद रखिएगा जो कि आपका कलकत्ता में ही हुआ था। इसके अलावा रही रहीमतुल्ला एम सयानी इसकी अध्यक्षता किए थे। और इस अधिवेशन का खास बात क्या है तो इस अधिवेशन में जो हमें हमारा भारत का वंदे मातरम जो राष्ट्रीय गीत है उसको पहली बार गाया गया था। इसके अलावा 1905 का आपको याद रखने की जरूरत है, 1905 का जो कांग्रेस अधिवेशन है वह आपका बनारस में हुआ था और गोपाल कृष्ण गोखले इसकी अध्यक्षता किए थे। इस अधिवेशन का जो खास बात है वह है कि बंगाल विभाजन के विरुद्ध आक्रोश व्यक्त किया गया था इस अधिवेशन में। जैसा कि आपको मालूम होगा 1905 में आपका बंगाल विभाजन होता है, लॉर्ड कर्जन के द्वारा ये किया जाता है। और इसके बाद आपका स्वदेशी आंदोलन भी होता है, इसको भी याद रखिएगा। बंगाल विभाजन के बाद कौन सा आंदोलन शुरू होता है तो स्वदेशी आंदोलन होता है, ठीक है। इसके अलावा 1906 का याद रखिएगा, 1906 का जो कांग्रेस अधिवेशन है वो दोस्तों आपका कलकत्ता में हुआ था। दादा भाई नौरोजी इसकी अध्यक्षता किए थे और स्वराज शब्द का जो उल्लेख है पहली बार इसी अधिवेशन में किया गया था। तो आपसे ये बार बार पूछा जाएगा कि स्वराज शब्द का अधिवेशन किस अध्यक्षता में हुआ था और किसने किया था, तो किसने किया था तो दादा भाई नौरोजी ने। किस अधिवेशन में हुआ था तो कलकत्ता अधिवेशन 1906 का, ठीक है। दादा भाई नौरोजी की बात करेंगे तो टोटल तीन अधिवेशनों की अध्यक्षता इन्होंने किया था। पहला तो आपका अठारह सौ छियासी का हमने देख लिया, एक आपका अठारह सौ तिरानवे का लाहौर अधिवेशन हुआ था, उसकी अध्यक्षता भी आपका दादा भाई नौरोजी ने ही किया था और 1906 का कांग्रेस अधिवेशन का अध्यक्षता भी आपका दादा भाई नौरोजी ने ही किया था। इसके बाद यह देखिएगा 1907 का कांग्रेस अधिवेशन। 1907 के कांग्रेस अधिवेशन की बात करेंगे तो इसकी जो अध्यक्षता है ये दोस्तों आपका रास बिहारी बोस करते हैं। इस अधिवेशन को सूरत अधिवेशन के नाम से भी जाना जाता है। सूरत में ये आयोजित हुआ था और जो सूरत विभाजन है, ठीक है, सूरत विभाजन या कांग्रेस का जो विभाजन है आपका इसी अधिवेशन में हुआ था, उग्रवादियों और नरमपंथियों के बीच में। नेक्स्ट आपका अधिवेशन है 1911 का। 1911 का जो कांग्रेस अधिवेशन है वो आपका कलकत्ता में आयोजित हुआ है। भीषण नारायण धर इसके अध्यक्षता किए थे और जनगण मन पहली बार दोस्तों आपका इसी अधिवेशन में गाया गया था। जनगण मन जैसा कि हम लोग का क्या है, राष्ट्रीय गान है और राष्ट्रीय गीत आपका वंदे मातरम है जो कि अठारह सौ छियानवे में गाया गया था। नेक्स्ट आपको याद रखने की जरूरत है 1916 का कांग्रेस अधिवेशन। 1916 के कांग्रेस अधिवेशन की बात करेंगे तो ये आपका लखनऊ में हुआ था और मुस्लिम लीग के साथ संयुक्त सत्र हुआ था, ठीक है। कांग्रेस का समझौता आपका लखनऊ समझौता हुआ था और अंबिका चरण मजुमदार इसके अध्यक्षता किए थे। नेक्स्ट अधिवेशन की बात करेंगे तो 1917 का याद रखिएगा। ये क्यों याद रखना है तो इसमें आपका कांग्रेस की जो पहला महिला अध्यक्ष थी, ठीक है, कांग्रेस की पहली जो महिला अध्यक्ष थी वो आपके कांग्रेस 1917 के कलकत्ता अधिवेशन की थी, एनी बेसेंट, ठीक है। तो एनी बेसेंट आपका कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष भी थी। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, ठीक है, प्रथम महिला प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष की बात करेंगे तो ये आपकी सरोजनी नायडू थी, जो कि कांग्रेस अधिवेशन 1925 में आपका इसकी अध्यक्षता की थी, जो कि आपका कहाँ पर हुआ तो कानपुर में हुआ। उन्नीस सौ उनतीस का कांग्रेस अधिवेशन याद रखिएगा जो कि आपका लाहौर में हुआ था। जवाहरलाल नेहरू इस अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे और पूर्ण स्वराज का जो संकल्प है ये आपके आगे के शिफ्टों में भी पूछा गया था, ठीक है। ये तो आपका शायद फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है, तो इसके आगे के शिफ्टों में पूछा गया था कि पूर्ण स्वराज का जो मांग है किस अधिवेशन में रखा गया था, ठीक है। तो लाहौर अधिवेशन में ही रखा गया था, उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। ये जो अधिवेशन है आपका कहाँ पर हुआ था तो उस समय जो लाहौर था आपका पंजाब प्रांत में पड़ता था, वहीं पर हुआ था, ठीक है।
इसके अलावा पूर्ण स्वतंत्रता के लिए सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत किया गया था। 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में इसी दिन से मनाया जाने लगा था, ठीक है। यानी कि उन्नीस सौ उनतीस में तो आपका हुआ था, दिसंबर में तो होता है, तो स्वतंत्रता जो दिवस है आपका 26 जनवरी 1930 से मनाया जाने लगा था, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट अधिवेशन याद रखिएगा 1936 का, ठीक है। 1936 का जो कांग्रेस जो अधिवेशन है 1936 का, वो दोस्तों आपका फैजपुर में हुआ था। इसको क्यों याद रखना है, तो इसको इसलिए याद रखना है कि पहला जो ग्रामीण सत्र था या किसी गांव में होने वाला ये पहला अधिवेशन था, जिसकी अध्यक्षता भी आपके कौन किए थे, जवाहरलाल नेहरू ने किए थे, ठीक है। इसके अलावा 1924 का भी दोस्तों याद रखिएगा, 1924 का बेलगांव अधिवेशन, ये आप लिखना भूल गए हैं। 1924 का जो बेलगांव अधिवेशन है ये दोस्तों आपका हुआ था, महात्मा गांधी जी इस अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे, ठीक है। तो पहली बार था जब महात्मा गांधी किसी अधिवेशन की अध्यक्षता किए हैं कांग्रेस का, वो आपका बेलगांव अधिवेशन ही था। और इसके बाद आपका जो महात्मा गांधी है कोई भी अधिवेशन की अध्यक्षता है जो कि नहीं किए थे। नेक्स्ट याद रखिएगा 1938 का कांग्रेस अधिवेशन हरि हरिपुरा, जिसकी अध्यक्षता आपके सुभाष चंद्र बोस जी ने किए थे। नेहरू के अधीन राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना इसी अधिवेशन में किया गया था। उन्नीस सौ उनचालीस का कांग्रेस अधिवेशन याद रखिएगा, त्रिपुरी का कांग्रेस अधिवेशन था, सुभाष चंद्र बोस इसकी अध्यक्षता किए थे। लेकिन सुभाष चंद्र बोस तो चुने गए थे, लेकिन उन्हें आपका मजबूरन इस्तीफा देना पड़ा था, क्योंकि महात्मा जो गांधी जी थे वो आपके पट्टाभी सीतारमैया का समर्थन किया था। इसके बाद ये जो सुभाष चंद्र बोस थे वो इस्तीफा देते हैं और इसकी अध्यक्षता है आपका राजेंद्र प्रसाद करते हैं। नेक्स्ट आपका 1946 का याद रखिएगा, क्यों याद रखिएगा, आज़ादी से पहले आपका आखिरी सत्र मेरठ में यह हुआ था, आचार्य कृपलानी इसकी अध्यक्षता किए थे। इसके अलावा 1948 का याद रखिएगा, क्यों याद रखिएगा, क्योंकि आज़ादी के बाद ये पहला सत्र था, जयपुर में हुआ था, पट्टाभी सीतारमैया इसकी अध्यक्षता किए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो पूछा गया, उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि ये जो एग्जाम है आपका DDA ASO का है या जेएसओ का है, ये एग्जाम आपका कौन कंडक्ट करवाता है, तो आपको करवाता है ये एग्जाम आपका टीसीएस, ठीक है। तो टीसीएस एग्जाम आपका ये भी करवाता है और एसएससी का भी जो एग्जाम है आपका टीसीएस ही करवाता है, ठीक है। तो एसएससी 2023 में, ठीक है, जितने भी एग्जाम आपके कंडक्ट हुए हैं, सबसे पहले आपका एसएससी सीजीएल का उनचालीस शिफ्टों में, एसएससी एमटीएस का आपका संतावन शिफ्टों में, एसएससी सीएचएसएल का आपका छत्तीस शिफ्टों में, एसएससी सीएचएसएल का आपका उनचालीस शिफ्टों में और एसएससी एमटीएस 2023 आपका सत्ताईस शिफ्टों में टोटल एग्जाम कंडक्ट हुआ है। ये पाँच एग्जाम हैं जिसका अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं मात्र सिक्सटी नाइन रुपये में आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। जैसा आपको ऊपर बताया गया था कि आप इस सभी प्रश्नों के साथ आपके इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट्स रखते हैं जो कि आपके एग्जाम में आए हुए ही रहते हैं उस प्रश्न से रिलेटेड, ठीक है। तो आपको सभी प्रश्नों के साथ इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट्स मिलेंगे जो कि आपके आगामी एसएससी एग्जाम के लिए चाहे टीसीएस जो भी एग्जाम कराता है उसके लिए इंपॉर्टेंट तो है ही। इसमें आपके जीके जीएस करंट अफेयर्स के प्रश्न रहेंगे, मात्र सिक्सटी नाइन रुपये में आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। दो व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, दोनों व्हाट्सअप नंबर में से किसी एक पर संपर्क कर लीजिएगा, आपको ये पीडीएफ है जो कि मिल जाएगा, या और भी जानकारी आपको चाहिए होगा वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो पूछा गया था which book is a sports book, ठीक है। तो ऑप्शन में आपका दिया गया था the master the brilliant career of Roger Federer, ठीक है। आपके नाम में भी आपका रोजर फेडरर दिया गया था, जिससे भी आप अनुमान लगा सकते थे कि कौन सा जो बुक है वो दोस्तों आपका स्पोर्ट्स बुक से संबंधित है? तो रोजर फेडरर आपका एक क्या है, पूर्व पेशेवर टेनिस खिलाड़ी हैं, इसको भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि भारत का पहला एप्पल स्टोर है जो कि कहाँ खुला है, ठीक है। तो भारत का जो पहला एप्पल स्टोर है वो दोस्तों आपका मुंबई में खोला गया था आपका इसी वर्ष 18 अप्रैल को 2023 में मुंबई के वांद्रा कुर्ला, कुर्ला कॉम्प्लेक्स में, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। पहला एप्पल रिटेल मुंबई में खोला गया था, इसका उद्घाटन कौन किया था आपको मालूम होना चाहिए। एप्पल के जो सीईओ हैं अभी वर्तमान में टिम कुक के द्वारा इसका क्या है उद्घाटन है जो कि किया गया था। मुंबई को हम लोग भारत का वित्तीय राजधानी भी कहते हैं, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है कि भारत में पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कहाँ पर स्थापित किया गया था या कौन था? तो भारत का जो पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक था वो दोस्तों आपका प्रथमा बैंक था। तो इसका राइट आंसर आपका प्रथमा बैंक हो जाएगा, ठीक है। इसे स्थापित किया गया था 26 सितंबर 1975 को पारित अध्यादेश, ठीक है, के जरिए 1975 को देश में पांच ग्रामीण बैंक की शुरुआत की गई थी, जिसमें से पहला आपका प्रथमा बैंक ही था, ठीक है। कब किया गया था? 1975 में 2 अक्टूबर के दिन किया गया था। 2 अक्टूबर को हम लोग क्या मनाते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय कौन सा दिवस मनाते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाते हैं। महात्मा गांधी जी का और लाल बहादुर शास्त्री जी का दोनों का जन्मदिन है आपका 2 अक्टूबर को ही हुआ था। इसके अलावा जो ग्रामीण बैंक है इस सॉरी आपका जो प्रथमा बैंक है इसका जो मुख्यालय है वो दोस्तों आपका मुरादाबाद में है। इसके अलावा अगर आपसे पूर्वी भारत का पहला ग्रामीण बैंक पूछा जाए तो जो जो कि दोस्तों आपका पश्चिम बंगाल मालदा में खोला गया था, गौड़ ग्रामीण बैंक, ठीक है। इसके अलावा ग्रामीण बैंक की बात करेंगे तो इसका जो ऑनरशिप होता है वो किसके हाथों में होता है? तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट होता है उसके हाथों में 50% आपका ऑनरशिप रहता है, जो स्टेट गवर्नमेंट रहता है उसके हाथों में आपका 15%, जो स्पॉन्सर बैंक रहता है वो आपका 35% है जो कि आपका क्या करता है, आपका ऑनरशिप रखता है। स्पॉन्सरशिप की बात करेंगे तो जो पहला बैंक आपका खुला था प्रथमा बैंक, इसका जो इसको जो स्पॉन्सर किया था, ठीक है, इसको जो स्पॉन्सर किया था वो दोस्तों आपका सिंडिकेट बैंक, सिंडिकेट बैंक ने इसका स्पॉन्सर किया था, ये भी याद रख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो पूछा गया कि दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के चीफ अरविंद केजरीवाल से सीबीआई ने किस मामले में समन किया था, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका शराब घोटाला मामला के मामला के विरुद्ध जो आपके दिल्ली के जो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, उनको समन किया गया था, ठीक है। साथ में याद रखिएगा कि आपके जो शराब घोटाला है इसमें आपको आपके दिल्ली के जो आपके क्या शिक्षा मंत्री थे, ठीक है, उनको भी गिरफ्तार किया गया है, ठीक है। तो शिक्षा मंत्री कौन थे आपके दिल्ली के, ठीक है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है, कौन थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत में उत्तर पश्चिम में कौन सा मरुस्थल है, ठीक है। तो भारत के उत्तर पश्चिम में मरुस्थल की बात करेंगे तो इसका राइट आंसर आपका थार मरुस्थल हो जाएगा, ठीक है। थार मरुस्थल अरावली श्रेणी के उत्तर पश्चिम में क्या है, स्थित है। इसके अलावा अरावली पर्वत की बात करेंगे तो आपका भारतीय उपमहाद्वीप में सबसे पुराना पर्वत है, सबसे नया आपका हिमालय है। इसके अलावा अरावली पर्वतमाला का सबसे ऊंचा स्थान आपका गुरु शिखर पर्वत है, ठीक है। तो गुरु शिखर पर्वत याद रखिएगा, अरावली पर्वतमाला का सबसे ऊंचा स्थान है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि पुष्कर जो मेला है आपका कहाँ पर लगता है या कहाँ पर आयोजित होता है, तो इसका राइट आंसर राजस्थान के अजमेर जिला में आपका जो पुष्कर मेला है आपका आयोजन होता है। इसके अलावा सोनपुर मेला अगर आपसे पूछ दिया जाए कहाँ पर आयोजित होता है, तो सोनपुर नामक जगह में जो कि बिहार में है वहाँ पर आयोजित होता है। आपका एशिया का सबसे बड़ा ये क्या है, तो पशु मेला है, इस बात को याद रखिएगा। अगला है हेमिस गोम्पा मेला, ये आपका लद्दाख में आयोजित होता है। इसके अलावा कोलायत मेला या कपिल मुनि मेला ये आपका बीकानेर राजस्थान में, चंद्रभागा मेला आपका भुवनेश्वर उड़ीसा में, गंगा सागर मेला आपका बंगाल की खाड़ी पश्चिम बंगाल में आयोजित होता है। इसके अलावा और क्या याद रखिएगा, इसके इसके अलावा आप याद रखिएगा अम्बुबाची मेला, ठीक है। अम्बु अम्बुबाची जो मेला है वो दोस्तों आपका कहाँ पर आयोजित होता है, तो गुवाहाटी असम में आपका क्या होता है, आयोजित होता है। गुवाहाटी में भी याद रखिएगा कहाँ पर, तो कामाख्या एक मंदिर है गुवाहाटी में, वहीं पर ये मेला है जो कि दोस्तों आपका आयोजित होता है। ना जाने कितने बार ये टीसीएस आपसे पूछा गया है, टीसीएस के द्वारा आपसे पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया कि हाल ही में टेस्ट में किस भारतीय ओपनर ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ डेब्यू मैच में एक सौ इकहत्तर रन बनाया था और मैन ऑफ the series, ठीक है, मैन ऑफ the series या मैन ऑफ the match बना था, तो इसका जो राइट आंसर है आपका यशस्वी जायसवाल, ठीक है। यशस्वी जायसवाल आपका राइट आंसर हो जाएंगे। यशस्वी जायसवाल के बारे में आप लोग को मालूम होगा, ये आईपीएल टीम राजस्थान की ओर से खेलते हैं, वहाँ भी ओपनिंग करते हैं और वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जो आपका दो मैचों का जो श्रृंखला हुआ था टेस्ट सीरीज, उसमें भी ये आपका ओपनिंग किए थे, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा रन एक सौ इकहत्तर रन आपका इन्होंने डेब्यू के मैच में बनाया था, ठीक है। इसके अलावा ये तो आपका एक पारी में बनाया था, लेकिन ओवरऑल देखें पूरे टेस्ट सीरीज में तो सबसे ज़्यादा रन इन्होंने ही बनाया था, दो सौ छियासठ रन, ठीक है। इसके अलावा रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल के बाद आपका रोहित शर्मा दो सौ चालीस रन बनाए थे और इस सीरीज में सबसे ज़्यादा जो विकेट लिया था वो दोस्तों आपका रविंद्रचंद्रन अश्विन ने लिया था, पंद्रह विकेट टोटल लिया था, ठीक है। इसके अलावा इस सीरीज में आपका हुआ क्या था, तो पहला मैच आपका डोमिनिका में खेला गया था, भारत की एक पारी एक सौ इकतालीस रनों से जीत हुआ था। दूसरा मैच आपका ड्रॉ हो गया था जो कि पोर्ट ऑफ स्पेन में खेला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया कि भारत के किस राज्य में प्रजनन दर है जो कि सबसे अधिक है, यानी कि which state of India has the highest fertility rate, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपका बिहार हो जाएगा, जहां की जो प्रजनन दर है वो दोस्तों आपका तीन परसेंट है। वहीं पर भारत की कुल प्रजनन दर की बात करेंगे तो वर्तमान में आपका दो परसेंट है। इसके अलावा फर्टिलिटी फर्टिलिटी रेट यानी कि प्रजनन दर आखिरकार होता क्या है, तो प्रजनन दर का मतलब होता है कि बच्चे पैदा कर सकने वाली आयु वाली प्रति एक हज़ार स्त्रियों की इकाई के पीछे जीवित जन्मे बच्चों की संख्या, ठीक है। ये आमतौर पर आपका पंद्रह से उनचास वर्ष की उम्र को बच्चा पैदा कर सकने वाली उम्र के अंतर्गत है जो कि आपका रखा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कौन था, ठीक है। कोई एक दो बच्चे बताएं कि वास्तविक संस्थापक पूछा गया था, या एक दो बच्चे बताएं कि आपका नॉर्मल संस्थापक पूछा गया था, ठीक है, इल्तुतमिश तो आपके ऑप्शन में ही नहीं था, ठीक है। तो अगर आपसे वास्तविक संस्थापक पूछेगा, ठीक है, पूछेगा तो इसका राइट आंसर आपका इल्तुतमिश हो जाएगा। लेकिन अगर आपसे वास्तविक यहाँ पर रहेगा ही नहीं, सिर्फ आपका संस्थापक रहेगा, तो दोस्तों आपका कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाएगा, ठीक है। तो उसको आपको ध्यान देना है, जब आप कंप्यूटर स्क्रीन पर क्वेश्चन को पढ़ते हैं उस समय आपको ध्यान देकर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है कि वास्तविक पूछा है या सिर्फ नॉर्मल संस्थापक पूछा है, ठीक है। वास्तविक पूछेगा तो इल्तुतमिश और नॉर्मल पूछेगा तो आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली सल्तनत का आपका स्थापना किया था, आप लोग को मालूम होगा। इसके बारे में हमने विस्तृत चर्चा आपने डीडीए जो जैसे का एग्जाम हुआ था उसमें किया था, जो लोग नहीं देखे वहाँ से आप लोग जाके देख लीजिए, वो भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो 1206 में आपका कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा दिल्ली सल्तनत का स्थापना किया जाता है। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत जो पहला राजवंश आपका शासन करता है वह आपका गुलाम वंश या जिसे मामलुक वंश भी कहा जाता है, उसी का आपका स्थापना करता है कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करेंगे तो 1206 से लेकर 1210 ईस्वी तक आपका यह शासन करता है। 1210 में आपका बहराम शाह कुतुबुद्दीन ऐबक का ही पुत्र होता है, वो शासन करता है, लेकिन ज़्यादा दिन तक वो शासन नहीं कर पाता है। फिर आपका 1211 में आपका इल्तुतमिश आता है जो कि दिल्ली सल्तनत या गुलाम वंश की गद्दी पर बैठता है। इसके बाद आपका 1236 में आपका आती है रजिया सुल्तान जी। रजिया सुल्तान आपका बारह सौ रजिया सुल्तान आपका 1236 में बैठती हैं और 1240 तक शासन करती हैं, ठीक है। बारह सौ सात चालीस तक शासन करती हैं, सॉरी हाँ 1240 में इनका मृत्यु हो जाता है, इनको मार दिया जाता है। आप लोग को मालूम ही होगा क्यों मार दिया गया होगा, ठीक है, क्यों मार दिया गया होगा, क्योंकि आपका दिल्ली सल्तनत की या मध्यकालीन भारत की कहिए तो प्रथम मुस्लिम महिला शासिका थी, ठीक है। नेक्स्ट आपका है पूर्ण स्वराज की जो मांग है आपका किस अधिवेशन में किया गया था। तो जैसा कि हमने ही ऊपर डिस्कस किया था कि पूर्ण स्वराज का जो मांग है वो दोस्तों आपका उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में किया गया था। तो इसका राइट आंसर आपका लाहौर अधिवेशन हो जाएगा। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अधिवेशन हुआ था। जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष हैं जो कि चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया अनब्रेकेबल एंड अनब्रेकेबल एंड ऑटोबायोग्राफी जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखा गया है। तो ये दोस्तों आपका मैरी कॉम जी के द्वारा लिखा गया है। तो मैरी कॉम आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि six machine I don't like cricket I love it यह पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है, तो इसका राइट आंसर आपका क्रिस गेल हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए वसीम जो आपके ऑटोबायोग्राफी है किसके द्वारा लिखा गया है, तो वसीम अकरम जी के द्वारा। अगर आपसे पूछा जाए कि एस अगेंस्ट और जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखा गया है, एस अगेंस्ट और, तो ये दोस्तों आपका सानिया मिर्जा जी के द्वारा लिखा गया है। अगर आपसे पूछा जाए कि the test of my life, ठीक है, the test of my life from cricket to cancer and back ये पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये दोस्तों आपका युवराज सिंह के द्वारा लिखा गया है। यहीं पर याद रख लीजिएगा ये टेस्ट है, ठीक है, टेस्ट लिखा गया है युवराज सिंह के द्वारा। लेकिन अगर आपसे रेस पूछा जाए, रेस, तो ये दोस्तों लिखा गया है मिल्खा सिंह जी के द्वारा, ठीक है, मिल्खा सिंह जी के द्वारा आपका ये पुस्तक लिखा गया है race, the race of my life, ठीक है। रेस आपका संबंधित है एथलीट से, तो ये आपके मिल्खा सिंह के आपका एथलीट्स के खिलाड़ी थे। टेस्ट आपका संबंधित है क्रिकेट से, तो ये आपका युवराज सिंह के द्वारा क्रिकेट से ही संबंधित युवराज सिंह भी हैं, इनके द्वारा ही पुस्तक लिखा गया है। ए शॉर्ट एट हिस्ट्री जो पुस्तक है ये लिखा गया है अभिनव बिंद्रा जी के द्वारा, 2011 में ये पुस्तक लिखा गया था।
इसके अलावा गोल्डन जो गर्ल पुस्तक है वो लिखा गया है आपका पीटी उषा जी के द्वारा, ठीक है। पीटी उषा जी के द्वारा गोल्डन गर्ल पुस्तक है जो कि लिखा गया है। पीटी उषा जी की बात करेंगे तो इंडियन ओलंपिक संघ की आपकी ये प्रथम महिला अध्यक्ष भी हैं, इस बात को याद रखिएगा। और पुस्तक अगर आपको याद रखने की चेष्टा है तो याद रखिए प्लेइंग it my वे, ठीक है, प्लेइंग it my वे जो पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये लिखा गया है दोस्तों आपका सचिन तेंदुलकर जी के द्वारा। एक याद रखिएगा टू ट्वेंटी वन बियॉन्ड जो पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो बी वी एस लक्ष्मण जी के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया है। स्ट्रेट फ्रॉम my heart ये जो पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखा गया है, स्ट्रेट फ्रॉम my heart, तो ये दोस्तों आपका कपिल देव जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। और भी पुस्तकें हैं उसको हम लोग बाद में चर्चा करेंगे, जैसे आपका कल भी एग्जाम है, ठीक है। नेक्स्ट है कि national income is calculated on the basis of dash, ठीक है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन में आपका प्रोडक्ट दिया गया था जो कि राइट आंसर था। National income is in India measure in term of net national product at factor cost पे आपका निकाला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कन्नड़ जो भाषा है किस राज्य की शास्त्रीय भाषा है, तो कन्नड़ भाषा की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका कर्नाटक की शास्त्रीय भाषा है, तो कर्नाटक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कर्नाटक में यह भाषा बोला जाता है। कन्नड़ भाषा को 2008 में आपका क्या किया गया था, शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था। 2008 में दो भाषाओं को दिया गया था, कन्नड़ के साथ साथ आपको तेलुगु को ही दिया गया था। चलिए उसको हम लोग विस्तृत रूप में अध्ययन करते हैं। वर्तमान में आपका छः शास्त्रीय भाषा है, ठीक है। आपका जो पहली जो भाषा है वो दोस्तों आपका तमिल है, जो कि आपका तमिलनाडु में बोला जाता है, द्रविड़ भाषा है। उसको 2004 में भारत भारत के शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्रदान है जो कि किया गया था। दूसरा दोस्तों आपका संस्कृत है, इसको आपका 2005 में किया गया था। कन्नड़ की बात करेंगे तो कर्नाटक में बोला जाता है, 2008 में इस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्रदान किया गया था। तेलुगु को भी आपका 2008 में ही किया गया था। ये आपका जो भाषा है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्यों में बोला जाता है। इसके अलावा मलयालम की बात करेंगे तो मलयालम को 2013 में आपका इस भा, इस शास्त्रीय भाषा का दर्जा जो कि प्रदान किया गया था। ये जो भाषा है आपका केरल, पुडुचेरी, लक्षद्वीप राज्य में बोला जाता है। सबसे नया जो भाषा है जो कि शास्त्रीय भाषा बना है वो आपका उड़िया है। 2014 में ये आपका बना है। ये जो आपका भाषा है उड़ीसा में बोला जाता है, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ के कुछ क्षेत्रों में बोला जाता है, बस इसको ही याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका देखिए पूछा गया था science youth research and technologies, ठीक है। आपका इसका कुछ इसका शायद आपको शॉर्ट टर्म दिया गया था, इसका फुल फॉर्म पूछा गया था, तो इसका जो फुल फॉर्म था आपका science youth research and technologist, इसका आपका राइट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि हॉर्नबिल जो फेस्टिवल है किस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है, तो आपको बता दें कि ये जो फेस्टिवल है, ठीक है, ये जो फेस्टिवल है, ये दोस्त ये जो क्वेश्चन है आपका कल भी पूछा गया था, तो हमने DDA JSO के जो ऑल शिफ्ट का जो वीडियो था उसमें आपको करा दिया था, ठीक है। तो हॉर्नबिल जो फेस्टिवल है वो दोस्तों आपका नागा जनजाति के द्वारा है जो कि आपका मनाया जाता है। कहाँ पर मनाया जाता है, तो नागालैंड में, ठीक है। ये जो त्यौहार की जो शुरुआत है आपका 2000 ईस्वी में किया गया था नागालैंड सरकार के द्वारा, ठीक है। उसका उद्देश्य नागा जनजाति को आपस में एक दूसरे से परिचित कराना और देश दुनिया को नागा समाज की संस्कृति से रूबरू कराना था। इसके अलावा हॉर्नबिल महोत्सव को आपका फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल यानी कि उत्सवों का उत्सव है जो कि आपका कहा जाता है, इस बात को भी क्या कीजिएगा, आपको याद रख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन देखिए आपसे पूछा गया, वो पूछा गया कि स्वतंत्रता जो दिवस है वो दोस्तों आपका कब मनाया जाता है, ठीक है। इस प्रकार का भी कोई प्रश्न आपसे पूछा गया था, तो इसका जो राइट आंसर है आपका 15 अगस्त इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। स्वतंत्रता तो दिवस है आपको मालूम होगा, हर वर्ष हम लोग कब मनाते हैं, 15 अगस्त को मनाते हैं, ठीक है। तो 15 अगस्त उन्नीस सौ दो, पंद्रह अगस्त 2013 को भी हम लोगों ने स्वतंत्रता दिवस मनाया होगा, तो वो कौन से क्रम का होगा, ठीक है। तो 15 अगस्त 2017 को जो हमने स्वतंत्रता दिवस मनाया है वो दोस्तों आपका 77वां स्वतंत्रता दिवस है जो कि आपका मनाए हैं हम लोग, ठीक है। स्वतंत्रता दिवस मनाते क्यों हैं, तो इस दिन भारत के जो निवासी ने ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता प्राप्त की थी और भारत का यह राष्ट्रीय त्यौहार है, ठीक है। प्रतिवर्ष इस दिन भारत के जो प्रधानमंत्री होते हैं, जो भी वर्तमान में आपके श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, वो आपके लाल किले पर झंडा फहराते हैं। तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पहली बार जो कि झंडा है जो कि फहराया गया था, तो पहली बार आपका फहराए थे उस समय के जो प्रधानमंत्री थे, पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने कहाँ पर फहराया था, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका लाल किला में नहीं फहराया था, दिल्ली के लाल किला के लाहौरी गेट के ऊपर, ठीक है। लाहौरी गेट के ऊपर आपका भारतीय राष्ट्रीय ध्वज है जो कि फहराए थे। तो लाहौरी गेट ये आपसे एक बार पूछा गया था कि लाल किले के कौन से गेट पे आपके जवाहरलाल नेहरू ने पहली बार स्वतंत्रता दिवस है जो कि आपका मनाया था, तो इसका राइट आंसर आपका लाहौरी गेट था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया कि भारत में जनसंख्या अध्ययन में किस जनगणना को जनसांख्यिकीय विभाजन कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर आपका 1921 इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 1921 को भारत में जनसांख्यिकीय विभाजन के रूप में जाना जाता है। 1921 से पहले जनसंख्या है जो कि आपका स्थिर नहीं थी। 1921 के बाद हम जनसंख्या में निरंतर वृद्धि है जो कि देख सकते हैं। इसके अलावा 1921 से उन्नीस सौ इक्यावन तक की जो अवधि होता है वो आपका स्थिर जनसंख्या वृद्धि काल का वृद्धि का काल माना जाता है। इस अवधि के दौरान भारत की जनसंख्या दो सौ इक्यावन मिलियन से आपका 361 मिलियन है जो कि आपका हो गया था, ठीक है। इसके अलावा भारत की जनसंख्या वृद्धि का अध्ययन है जो कि पांच अवधियों के बाद है जो कि किया जाता है, ठीक है। एक आपका उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले बहुत धीमी और अनिश्चित विकास की अवधि थी। इसके अलावा अठारह सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ इक्कीस जो कि आपका स्थिर जनसंख्या की अवधि थी। इसके अलावा उन्नीस सौ इक्कीस से उन्नीस सौ इक्यावन जो कि आपका स्थिर जनसंख्या वृद्धि की ही अवधि थी, ठीक है। यह आपका स्थिर जनसंख्या की वृद्धि अठारह सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्कीस स्थिर जनसंख्या की अवधि, ठीक है। इसके अलावा उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी तीव्र जनसंख्या वृद्धि की अवधि थी और धीमा होने का संकेत के साथ उच्च वृद्धि की जो अवधि थी वह आपका उन्नीस सौ इक्यासी के बाद की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि यूएनडीपी द्वारा लैंगिक समानता सूचकांक का क्या कारक है, ठीक है। तो मानव विकास मानव विकास तीन बुनियादी आयामों पर आधारित होता है। एक आपका लंबा एवं स्वस्थ जीवन, इसके अलावा ज्ञान तक पहुंच, एक आपका जीने का एक सभ्य मानक, ठीक है। तो ये तीन ऑप्शन करके आपको तीन तीन ऑप्शन करके दिया गया था और आपसे सही आंसर जो कि पूछा गया था, ठीक है। तो it is three dimension to measure opportunity, cost, reproductive health, empowerment empowerment and labour market, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि ब्रह्म समाज का जो स्थापना है किसने किया था? तो ब्रह्म समाज का स्थापना राजा राम मोहन राय जी ने 1828 ईस्वी में की थी। तो इसका राइट आंसर आपका 1828 राजा राम मोहन राय आपका हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि प्रार्थना समाज का स्थापना किसने किया था, तो ये आपका डॉक्टर आत्मा राम पांडुरंग जी के द्वारा इस समाज का स्थापना किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो ये दोस्तों आपका बॉम्बे में किया गया था। कब किए थे? तो आपका 1876 में किए थे। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए सत्य सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने किया था, तो ये आपका 1873 में ज्योतिबा फुले जी ने किया था। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए आर्य समाज की स्थापना किसने किया था, तो आर्य समाज का स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में मुंबई में आपका दयानंद सरस्वती जी के द्वारा किया गया था। इसके अलावा आपका यंग बंग मूवमेंट या यंग बंग आंदोलन किसके द्वारा किया गया था, तो ये दोस्तों आपका किया गया था आपका डेरोजीनियस के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि 2023 में भारत की जनसंख्या है जो कि कितनी है, तो 2023 की बात करेंगे तो वर्ल्ड डाटा इन्फो के अनुसार जो भारत का जनसंख्या है वो आपका 141.93 करोड़ है, ठीक है। लेकिन आपके ऑप्शन में 140 145 करके दिया गया था, तो इसका राइट आंसर हो सके तो आपका 145 हो जाएगा, ठीक है। वही बात करेंगे 2011 में जो भारत का जनसंख्या था जनगणना के अनुसार तो आपका 121 करोड़ था, वहीं 2023 में आपका 141 करोड़ है जो कि आपका हो गया है। नेक्स्ट आपका है कि भरतनाट्यम किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है, तो ये आपका भरतनाट्यम आपका तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। उसी प्रकार आपका भारत में जिस प्रकार छः शास्त्रीय भाषा है उसी प्रकार भारत में आठ शास्त्रीय नृत्य है। उसमें से एक आपका भरतनाट्यम था जो कि तमिलनाडु का था, एक आपका केरल का एक कथक है जो कि दोस्तों आपका कहाँ का है, तो ये आपका उत्तर पश्चिम या मध्य भारत का है। कथकली की बात करेंगे तो ये आपका केरल का है। कुचिपुड़ी की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। ओडिसी की बात करेंगे तो ओडिसी दोस्तों आपका उड़ीसा का है। मणिपुरी दोस्तों आपका मणिपुर का है। मोहिनीअट्टम आपका केरल का है। सतरिया दोस्तों आपका असम का है। तो यही आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। जिस प्रकार शास्त्रीय भाषा छः उसी प्रकार से शास्त्रीय नृत्य आपका आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका अन्नाईमुडी है जिसकी ऊंचाई आपका 2695 किलोमीटर है। इसके अलावा अन्नाईमुडी को दक्षिण भारत का एवरेस्ट भी कहा जाता है। ये स्थित कहाँ पर है, तो ये दोस्तों आपका केरल में है, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है। तो पश्चिमी घाट की बात करेंगे तो महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु राज्यों से होकर ये आपका गुजरता है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि नीलगिरी पहाड़ी का नीलगिरी पहाड़ी का सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो नीलगिरी पहाड़ी का जो सबसे ऊंचा जो चोटी है वो आपका डोडाबेट्टा है। वहीं पर आपका अगर पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा चोटी पूछ दिया जाए तो आपका महेंद्रगिरी हो जाएगा। वहीं अंडमान द्वीप अंडमान द्वीप का सबसे बड़ी चोटी की बात करेंगे तो आपका सैडल पीक आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट पूछा गया कि India ranked dash in the corruption percentage perception index CPI 2021, ठीक है। तो इंडिया का रैंक पूछा गया था, तो राइट आंसर आपका 85 में हो जाएगा। भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक सीपीआई 2021 में जो आपका भारत का रैंक था 85 था। कितने देशों में? तो 180 देशों में, ठीक है। नेक्स्ट आपका है कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी ने अपनी सालाना मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट में तीन वर्षों से टॉप पर कौन सा देश रहा है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मुझे डाउट है, आपका तीन वर्षों में टॉप पर पूछा था या तीन वर्षों पे आपका तीसरा स्थान पर पूछा था, ठीक है। तो इसको जो लोग भी एग्जाम देकर आ रहे हैं, ये शायद आपका थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन है, तो आप सॉरी थर्ड नहीं फोर्थ शिफ्ट का क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको थोड़ा सा क्लियरफाई कर दीजिएगा, ठीक है। हम लोग देख लेते हैं राष्ट्रीय राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा जो एच डी I report आपका दिया जाता है, वो रिपोर्ट अभी हाल ही में दिया गया है दो दो हज़ार इक्कीस बाईस का, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस बाईस की रिपोर्ट को देख लेते हैं, तो उसमें जो टॉप पर आपका रहा है, उससे पहले आपका इंडिया का रैंक देखें तो इंडिया का रैंक था वो आपका 132 था, ठीक है। इंडिया के रैंक की बात करेंगे तो 132 रैंक है, वही 2020 में आपका कितना है तो 130 रैंक था, ठीक है। वहीं पर वैल्यू की बात करेंगे तो इंडिया का जो वैल्यू स्कोर आया है वो आपका zero zero point six three three आपका ये क्या है, आपका एच डी I value है, ठीक है। टॉप कंट्री की बात करेंगे तो टॉप पर आपका स्विट्जरलैंड था, टू पे आपका नॉर्वे था, थर्ड पे दोस्तों आपका आइसलैंड था, ठीक है। तो आपको तो आपका अगर थर्ड पूछा गया होगा तीन सालों में तो आपका आइसलैंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। मे बी आपका जो आइसलैंड था वो आपका तीनों साल बीस, इक्कीस और उन्नीस में भी आपका थर्ड स्थान पे ही रहा था, ठीक है। तो दो हज़ार इक्कीस बाईस का था, जिसे कि हम लोग इक्कीस का रैंक कहते हैं, वो आपका स्विट्जरलैंड टॉप पर था। इसके अलावा भारत की रैंक की बात करेंगे तो भारत का रैंक तो 132 था। सबसे बॉटम पर दोस्तों आपका कौन था, तो साउथ साउथ सुदान था। इसके अलावा नाइबरो नाइबरिंग यानी पड़ोसी कंट्री की बात करेंगे तो तिहत्तर आपका श्रीलंका का था, सेवेंटी नाइन आपका चाइना का था, एक सौ सत्ताईस आपका भूटान का था, एक सौ उनतीस आपका बांग्लादेश, एक सौ तैंतालीस आपका नेपाल, एक सौ इकसठ आपका पाकिस्तान का था, ठीक है। इसको याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट आपका है कि बृहदेश्वर मंदिर का जो निर्माण है आपका किसने करवाया था, तो बृहदेश्वर मंदिर की बात करेंगे तो इसका जो निर्माण है आपका चोल शासक प्रथम राजराज राजराज चोल जी के द्वारा कराया गया था। ये क्वेश्चन है जो कि आपका जो दिल्ली पुलिस का जो प्रैक्टिस सेट चलता है पी वाई क्यू का, उसमें ये आपका शायद पहला ही क्वेश्चन था, ठीक है, आज का। तो आप लोग भी जाकर उसको फॉलो कीजिएगा, ये आपको लाभ ही होगा, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा बात करेंगे तो ये जो मंदिर आपका कहाँ स्थित है, तो तंजावुर तमिलनाडु में स्थित है। भगवान शिव को ये समर्पित है। इसके अलावा भारत के दक्षिण भाग में सबसे बड़ा मंदिर है, ये द्रविड़ वास्तुकला शैली में है। इसका निर्माण आपका एक हज़ार तीन ईस्वी से लेकर एक हज़ार दस ईस्वी के बीच हुआ था। यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल की सूची में मंदिर शामिल है। इसे दक्षिणा मेरू या दक्षिण का मेरू भी कहा जाता है। इसके अलावा सूर्य मंदिर की बात करेंगे तो इसका निर्माण आपका बारह सौ अड़तीस से बारह सौ चौंसठ के बीच हुआ था। उड़ीसा उड़ीसा में स्थित है। ब्लैक पेगोडा के नाम से इसे जानते हैं। इसका जो देवता है, सूर्य देवता के लिए मंदिर प्रसिद्ध है। इसका निर्माण आपका पूर्व गंगा गंगा राजवंश का जो शासक थे नरसिंह देव प्रथम के द्वारा कराया गया था। विरूपाक्ष मंदिर की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका कर्नाटक में स्थित है। इसका निर्माण आपका चालुक्य वंश के शासकों के द्वारा कराया गया था। कैलाश मंदिर की बात करेंगे तो ये आपका महाराष्ट्र के एलोरा में स्थित है। शिव भगवान को समर्पित है और राष्ट्र को जो शासक था कृष्ण प्रथम के द्वारा इस मंदिर का निर्माण कराया गया था। स्वर्ण मंदिर की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका महाबलीपुरम तमिलनाडु में स्थित है। ये जो यहाँ का जो मुख्य देवता हैं आपके विष्णु जी हैं। इस मंदिर का निर्माण 700 से 728 एडी के बीच हुआ था। नरसिंह वर्मन नरसिंह वर्मन द्वितीय जो कि पल्लव वंश के शासक थे उसके द्वारा इस मंदिर का निर्माण कराया गया था। अगला है सोमनाथ मंदिर। ये दोस्तों आपका सोमनाथ गुजरात गुजरात में स्थित है। मुख्य देवता आपके शिव हैं। बारह सौ संतानवे में राजा भीम और मालवा के राजा भोज के द्वारा कराया गया था। सोमनाथ मंदिर पर ही दस सौ पच्चीस ईस्वी में मोहम्मद गोरी ने इसमें भीषण आक्रमण है जो कि लूटपाट किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा सम्मान कौन सा है? तो भारत का दूसरा सबसे जो बड़ा सर्वोच्च सम्मान है वो दोस्तों आपका पद्म विभूषण है। तो इसका राइट आंसर आपका पद्म विभूषण हो जाएगा। आपको हम बार बार बताए हैं कि भारत में चार प्रकार के सम्मान है जो कि दिए जाते हैं। चार प्रकारों में सबसे जो सर्वोच्च सम्मान है, पहले नंबर पर दोस्तों आपका आता है भारत रत्न, दूसरे नंबर पर दोस्तों आपका था पद्म विभूषण, तीसरे नंबर पर था दोस्तों पद्म भूषण और चौथे नंबर पर था दोस्तों आपका पद्म श्री। ठीक है, ये चार पुरस्कार है जो कि आपके पद्म पुरस्कार की श्रेणी में आते हैं। 1924 में आपका स्थापित किया गया था। हर साल गणतंत्र दिवस के अवसर पर यह आपका घोषित किया जाता है, दिया जाता है बाद में। ठीक है, इसके अलावा भारत देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। पद्म भूषण कोटि की विशेष सेवा के लिए दिया जाता है। पद्मश्री विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। परमवीर चक्र की बात करेंगे तो ये आपका सेनाओं को दिया जाता है, सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है। अशोक चक्र की बात करेंगे तो सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार आपके अशोक चक्र है। नेक्स्ट आपका है कि जो पतंग, जो त्यौहार है पतंग, पतंग है जो कि किस त्यौहार में उड़ाया जाता है? तो पतंग की बात करेंगे तो दोस्तों आपका मकर संक्रांति जो त्यौहार होता है आप लोग भी मनाते हैं। जो लोग आपके गुजरात से होंगे वो लोग ज़्यादातर इस त्यौहार को है जो कि मनाते हैं। तो पतंग ही जो कि आपका इसी त्यौहार में है जो कि आपका उड़ाया जाता है। ठीक है, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? मकर संक्रांति हो जाएगा। ठीक है, मकर संक्रांति के दिन पूरे देश में पतंग है जो कि उड़ाया जाता है। इस दिन को पतंग पर्व भी कहा जाता है। ठीक है, भारत में तो एक नाम है मकर संक्रांति, लेकिन पूरे भारत में सभी राज्यों में या आपके सभी राज्यों में नहीं, अधिकांश राज्यों में आपके अलग अलग नामों से है जो कि आपका मनाया जाता है। तो उसको भी हम लोग एक बार देख लेते हैं कौन कौन से राज्य में मकर संक्रांति का क्या क्या नाम है, क्योंकि ये भी आपके एग्जाम में न जाने कितनों बार पूछा जा चुका है। ठीक है, तो सबसे पहले याद रखिएगा गुजरात में, गुजरात में दोस्तों आपका मनाया जाता है उत्तरायण के नाम से। ठीक है, किसके नाम से मनाया जाता है? तो उत्तरायण के नाम से मनाया जाता है। उत्तरायण के नाम से कहाँ मनाया जाता है? तो गुजरात में मनाया जाता है। इसके अलावा याद रखिएगा माघी संक्रांति, माघी, ठीक है, माघी संक्रांति के नाम से किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये दोस्तों आपका मनाया जाता है महाराष्ट्र में। ठीक है, इसके अलावा सुग्गी की बात करेंगे, सुग्गी संक्रांति, ठीक है, सुग्गी कुनीथा, सुग्गी कनाथी, ये सभी आपका कर्नाटक में मनाया जाता है। तो सुग्गी नाम से आपका मकर संक्रांति जो कि कर्नाटक में मनाया जाता है। इसके अलावा मकर बिलक्कू की बात करेंगे, मकर बिलक्कू, ठीक है, मकर विलक्कू कहाँ मनाया जाता है? तो दोस्तों आपका केरल में मनाया जाता है, इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा आपसे अगर थाई पोंगल या सिर्फ पोंगल आपसे पूछा जाए, थाई पोंगल या पोंगल, तो ये दोस्तों आपका कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। इसके अलावा मकरा संक्रांति आपका आंध्र प्रदेश तेलंगाना मनाया जाता है। मकरा चल्लू दोस्तों आपका उड़ीसा में। पौष संक्रांति की बात करेंगे, पौष संक्रांति तो दोस्तों आपका बंगाल में, बंगाल कहिए तो पश्चिम बंगाल। इसके अलावा माघ या भोगाली बिहू की बात करेंगे, माघ या भोगाली बिहू तो ये दोस्तों आपका मनाया जाता है असम में। इसके अलावा खिचड़ी की बात करेंगे, खिचड़ी तो ये दोस्तों आपका यूपी बिहार, ज़्यादातर यूपी आपका आएगा ऑप्शन में। इसके अलावा माघ साजी की बात करेंगे, माघ साजी तो ये दोस्तों आपका मनाया जाता है हिमाचल प्रदेश में। लोहड़ी की बात करेंगे तो लोहड़ी दोस्तों आपका मनाया जाता है पंजाब में, ठीक है। इसके अलावा पौष संक्रांति तो हो गया पश्चिम बंगाल, सॉरी पश्चिम बंगाल, माघ बिहू असम, खिचड़ी पर यूपी बिहार, माघ साजी हिमाचल प्रदेश, लोहड़ी आपका पंजाब, शिशुर संक्रांति आपका कहाँ मनाया जाता है? कश्मीर में, ठीक है, शिशुर तो ये दोस्तों आपका क्या हो जाएगा? कश्मीर हो जाएगा, ठीक है। तो one festival many celebration incredible India, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो पूछा गया कि सबसे अधिक वर्षा है जो कि किस देश में होता है। ऑप्शन में आपका भारत दिया गया था तो भारत राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपसे भारत में भी कहा तो आपके मानसून नाम जो कि आपका कहाँ स्थित है? मेघालय में स्थित है, ठीक है। तो मानसून नाम पूर्वी पूर्वोत्तर भारत मेघालय राज्य के पूर्वी खासी हिल्स के जिले में, जिले का एक शहर है जो शिलोंग से 60.9 किलोमीटर है। शिलोंग की बात करेंगे तो आपका मेघालय का क्या है? राजधानी है। नेक्स्ट है कि भारत में पहला समकालिक जनगणना आपका कब हुआ था? तो अठारह सौ इक्यासी में आपका पहला समकालिक जनगणना हुआ था, ठीक है। समकालिक यानी कि आधिकारिक, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए गैर समकालिक, ठीक, या गैर आधिकारिक, वो जनगणना आपका अठारह सौ बहत्तर में ही हो गया था लॉर्ड मेयो के काल में, ठीक है। इसके अलावा स्वतंत्र भारत की बात करेंगे तो स्वतंत्र भारत में जो पहली जनगणना है वो आपका उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, तो इसका राइट आंसर आपका उन्नीस सौ इक्यावन हो जाएगा। इसके बाद अगर आपसे पूछा जाए कि इस जो लास्ट जनगणना है वो आपका कब हुआ है, तो लास्ट जनगणना आपका दो हज़ार ग्यारह ईस्वी में हुआ था। यह आपका स्वतंत्र भारत का सातवीं जनगणना और ओवरऑल बात करेंगे तो पंद्रहवीं जनगणना था। इसके अलावा जो जनगणना है आपका हर दस साल पे आपका है जो कि आपका आयोजित है, जो कि करवाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो पूछा गया डिजिटल इंडिया की घोषणा है कौन से स्वतंत्रता दिवस पर किया गया था। तो डिजिटल इंडिया की बात करेंगे तो इसका जो घोषणा है आपका स्वतंत्रता दिवस दो हज़ार चौदह में किया गया था, जो कि अड़सठवां स्वतंत्रता दिवस था। लेकिन शायद इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, आपका डिजिटल वर्ल्ड पूछा गया था जो कि हाल ही में सतहत्तरवें गणतंत्र दिवस के तौर पर आपके शुरू भाषण में प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा था। लेकिन डिजिटल इंडिया की बात करेंगे तो हम लोग स्वतंत्र दिवस दो हज़ार चौदह में किया गया था घोषणा, एक जुलाई दो हज़ार पंद्रह से इस योजना की शुरुआत की गई थी, ठीक है, डिजिटल इंडिया का, इसको याद रख लीजिएगा आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो पूछा गया कि राष्ट्रीय खेल कितने वर्षों में आयोजित किया जाता है। तो राष्ट्रीय खेल की बात करेंगे तो हर दो साल में ये जो खेल है आपका आयोजित किया जाता है। जो आपका छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल है वो भी आपका हाल ही में आयोजित किया गया था। वो दोस्तों आपका कहाँ पर किया गया था? गुजरात में आपका आयोजित किया गया था। इसका जो शुभंकर था वो दोस्तों आपका कौन था? सावस था, ठीक है। शुभंकर कौन था? आपका सावस था। अभी हाल ही में छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल है जो कि आपका आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे तो एशिया गेम्स दो हज़ार बाईस है जो कि उसकी मेजबानी है जो कि कौन कर रहा है, तो एशिया गेम्स 2022 जो कि अभी आपका चल रहा है वहाँ पर होंग जाओ चीन, ठीक है, होंग जाओ चीन में दोस्तों ये आपका क्या हुआ, इसका मेजबानी है जो कि कर रहा है। ये आपका 10 सितंबर से 25 सितंबर तक आपका क्या होगा, आयोजित होगा। उसके अलावा प्रथम ये जो एशियाई खेल थे वो दोस्तों आपका कब आयोजित हुआ था, वो आपका उन्नीस सौ इक्यावन में ही आयोजित है, जो कि आपका प्रथम हुआ था, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे आपका भारत में आयोजित हुआ था, भारत दो दो बार अब तक राष्ट्रीय एशियाई खेल जो कि मेजबानी किया है, एक आपका उन्नीस सौ इक्यावन में, दूसरा आपका उन्नीस सौ बेरासी में, ठीक है। तो भारत अभी दो बार किया था। इसके बारे में थोड़ा चर्चा कर लें हम लोग एशियन गेम्स 2022 का। तो ये दोस्तों आपका उन्नीसवें नंबर का उन्नीसवां आपका क्या है, एशियन गेम्स है। इस पर दोस्तों अभी आ, आज का ही आज का ही न्यूज है, आज आपका यहाँ पर आपको लिखा भी जा चुका है। 10 सितंबर से 25 सितंबर के बीच खेल आपका आयोजित हुआ है, हो रहा है। आज की बात करेंगे तो 25 सितंबर है, ठीक है। इसका डेट थोड़ा सा शायद आके बढ़ा दिया गया है। तो आज के दिन आपका जो भारतीय क्रिकेट टीम थी, ठीक है, महिला में, ठीक है, भारतीय क्रिकेट टीम महिला की बात करेंगे तो इसने आपका गोल्ड मेडल है जो कि अपने नाम किया है, ठीक है। इसने आपका श्रीलंका को फाइनल में हरा दिया था, सेमीफाइनल में इंग्लैंड बांग्लादेश को हराया था, फाइनल में किसे हराया है, तो फाइनल में दोस्तों आपका श्रीलंका को हराया, ठीक है। आज तक की बात करेंगे तो आज तक ने भारत ने टोटल पाँच मेडल है जो कि सॉरी आज तक की बात करेंगे तो भारत ने टोटल आपका ग्यारह मेडल अपने नाम किया है, दो गोल्ड, तीन ब्रॉन्ज और छः कांस्य पदक, ठीक है। इसको याद रखने की जरूरत नहीं है, आज तक का अपडेट था तो हमने आपको दे दिया। बाकी गेम जब खत्म होगा तो उसके बारे में एक विस्तृत आपकी जो जानकारी है, विस्तृत जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं वो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज तक कितना ही प्रश्न मिला है, बाकी और भी प्रश्न मिलेंगे उसको हम लोग पीडीएफ में शामिल कर देंगे। पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर वहाँ ज्वाइन हो जाइएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।